जय हिंद साथियों, मैं हूं आपका साथी भूतपूर्व सैनिक मनोज सिंह और आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आए थे, सर indian army में काम करने वाले सिविलियन या डिफेंस सिविलियन के ऊपर मैं एक वीडियो बनाएं और साथ ही ये भी समझाएं कि आर्मी में army soldier और एक डिफेंस सिविलियन या सिविलियंस में क्या अंतर है, दोनों की फैसिलिटीज़ के बारे में, दोनों के भर्ती एज क्राइटेरिया के बारे में और दोनों की ड्यूटी वर्क के बारे में भी एक डिटेल से वीडियो बनाएं। तो आज की वीडियो में मैं आपको ये सारी चीज़ें क्लियर करने वाला हूं। साथियों, मैं हूं आपका साथी भूतपूर्व सैनिक मनोज सिंह और आज को आज आपको इस वीडियो के माध्यम से महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा, जिससे कि आपको डिफेंस सिविलियन और army soldier में क्या फ़र्क होता है, क्या उनकी ड्यूटीज़ होती हैं, क्या क्या उनके काम होते हैं, वो चीज़ का आपको सारा ज्ञान हो जाएगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं, वीडियो देखने के बाद वीडियो अगर आपको अच्छा और इन्फॉर्मेटिव लगता हो या सबसे थोड़ा हटके अलग लगता हो जेन्युइन जानकारी वाला, तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए बढ़ते हैं आज के मेन टॉपिक के ऊपर में, the difference between Indian army soldier and defence civilian के बारे में आपको जानकारी तथा सिविलियंस के बारे में भी आपको जानकारी। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि दोनों में एज क्राइटेरिया क्या होता है सेना में भर्ती होने का या डिफेंस सिविलियन या सिविलियन में भर्ती होने का। अगर indian army की बात करें तो यहाँ पर जो एज का क्राइटेरिया होता है ये अधिकतर ट्रेडों के लिए, चाहे सोल्जर जीडी, ट्रेड्समैन या की बात करें तो इनका एज क्राइटेरिया होता है 17.5 टू 21। और नर्सिंग स्टैंड की बात करें तो इन लोगों का जो सिपाही नर्सिंग स्टैंड का जो एज का क्राइटेरिया होता है वो होता है आपका 17.5 टू 23। सिपाही फार्मा की बात करें तो 18 से लेके 25 साल तक। वहीं अगर डिफेंस सिविलियन की बात करें तो इसमें बहुत सारे अलग अलग ट्रेड होते हैं। एलडीसी का भी होता है आपका, नीचे फोर्थ क्लास का भी होता है, एलडीसी का भी होता है, सिविल जेएन का भी होता है, और साथ ही काम करने वाले जो होते हैं स्टेशन हेडक्वार्टर के बागबानी उनका भी, या आर्मी मेडिकल हॉस्पिटल में काम करने वाले जो सफाई कर्मचारी होते हैं उनका भी होता है। तो अधिकतर उनमें जो एज का क्राइटेरिया होता है वो होता है आपका 18 टू 30 ईयर। अब बात करते हैं कि इनका चयन किस प्रकार होता है, भर्ती प्रक्रिया क्या होती है। ठीक है, सबसे पहले अगर हम बात करें तो indian army में जहां पर आपको कास्ट के आधार पर कोई छूट नहीं मिलती, वहीं डिफेंस सिविलियन या सिविलियन की भर्ती में आपको कास्ट के आधार पर चाहे फॉर्म फिलअप के लिए छूट मिलती है, साथ ही आपको एज के क्राइटेरिया में भी छूट मिलती है। और अगर काम करें, आपको पता ही है कि indian army के सोल्जर का काम क्या होता है, मेन देश की रक्षा करना। जहां इन्फेंट्री सबसे आगे रह के मोर्चा संभालती है, वहीं indian army को सपोर्ट के लिए आपको पता ही होगा कि चाहे आर्टिलरी हो जो कि अपने तोप के माध्यम से, चाहे आपकी आर्मर्ड हो, चाहे अपने टैंक के माध्यम से, इसी प्रकार हमारा सर्वेलेंस सिस्टम, रडार, सारी चीज़ें काम करती हैं। तो और साथ ही जो हमारी कोर होती है वो हम लोग यानी कि indian army के काम में आने वाले बहुत सारे इक्विपमेंट या जवानों के रखरखाव के लिए काम करती है। बात करें सिग्नल्स की तो हमको टेलीकॉम से संबंधित इंस्ट्रूमेंट, ट्रेनिंग, वो चीज़ हमें मुहैया कराते हैं। अगर हम बात करें एएमसी की तो वो हम लोगों को मेडिकल फैसिलिटीज़ देती हैं।
बात करें एसी की तो हमारे भोजन की आपूर्ति को पूरा करने के लिए हमारे खाद्यान्नों का ट्रांसपोर्टेशन तथा यूनिट को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन का काम करती है। वहीं अगर बात करें एओसी की तो वो हमारे लिए इक्विपमेंट बनाती है, व्हीकल्स बनाती है, ड्रेस बनाती है। और अगर बात करें अगर हम asc की, एईसी की, तो हमको एजुकेशन से लेके वो एचआरडीसी का उनका डिपार्टमेंट होता है, वो हमें tenth pass, twelfth pass, graduation और शिक्षा के नए नए अवसर, या अगर आप सेना में एक सोल्जर हैं तो आप ऑफिसर्स कैसे बने, उसके लिए आप लोगों की एक्स्ट्रा क्लास या आप लोगों को महत्वपूर्ण जानकारी आपको ट्रेनिंग देती है। ये हो गया indian army का अलग अलग काम। वहीं अगर हम डिफेंस सिविलियन की बात करें तो अगर मैं बात करूं जैसे क्या होता है कि अगर हम बात करें इनके ड्यूटी वर्क का, तो इनके मेन काम कहाँ पर होते हैं, एमएच में, यानी कि मेडिकल हॉस्पिटल में। आप बोलेंगे सर मेडिकल हॉस्पिटल में क्या होते हैं, स्टेशन हेडक्वार्टर के थ्रू आपने देखा होगा कई सारे सफाई कर्मचारी होते हैं जो कि सिविलियंस का काम करते हैं एमएच में, यानी कि एमएच में जैसे होता तो trade nursing stand, ambulance stand, soldier GD, जिसमें कि आपकी एमटी ये सब चीज़ें आती है, सिपाही फार्मा आती है और आपका डेंटल कोर आता है। लेकिन उनके साथ में जो सपोर्टिंग ट्रुप्स होता है, जो सिविलियंस काम करते हैं, सफाई कर्मचारी या बहुत सारे डिपार्टमेंट में भी होते हैं, एजुकेशन डिपार्टमेंट में भी उन्हीं उन्हीं के विभाग में, तो वो सिविलियंस का काम करते हैं। उसके बाद में बात कर लेते हैं स्टेशन हेडक्वार्टर की। आर्मी का होता है स्टेशन हेडक्वार्टर, जहाँ पे आर्मी का क्लर्क बैठता है, आर्मी के ऑफिसर्स बैठते हैं, लेकिन उनके साथ काम करने के लिए कई बागबान भी होते हैं और कई कर्मचारी भी होते हैं, सिविलियंस कर्मचारी, जो कि कंटोनमेंट की साफ सफाई या उनके मेंटेनेंस का काम करते हैं, तो होते हैं आपके स्टेशन हेडक्वार्टर के। उसके बाद ई की बात करें, जो कि भूतपूर्व सैनिकों का मेन जहाँ से आप वो चिकित्सा सुविधाएं लेते हैं, तो वहाँ पे भी काम करने वाला स्टाफ जो होता है वो टेंडर बेस पे होता है, लेकिन उनकी भर्ती एक एक साल के टेंडर पे की जाती है, वो भी सिविलियंस होते हैं जो कि फौज के लिए काम करते हैं। और उसके बाद में जो मेन जो महकमा है वो होता है आपका mes का, और mes में आपको J N civilian, J N engineer, L D C, उसी प्रकार दुनिया भर के ट्रेड वाले जो आपके ट्रेड्समैन होते हैं उनके लिए कई सारे ट्रेड होते हैं, वहाँ पे भी उनकी भर्ती होती है, जिनका कि एज का क्राइटेरिया अठारह से लेके तीस साल तक है। mes का क्या काम होता है, सैन्य सेवा अभियंता इसको बोलते हैं। जैसे फौज का रहने के लिए जो एकोमोडेशन होता है वो तैयार करती है हमारी mes. फौज में जो लाइट, पानी, बिजली, जल की सुविधाएं जो मुहैया कराती है हमारी mes कराती है। तो उनमें काम करने वाले जो कर्मचारी होते हैं वो डिफेंस सिविलियन होते हैं, ठीक है। तो ये मेन मुद्दा हो गया। वहीं अगर आर्मी की बात करें तो मैंने आप आर्मी में आपको बता दिया ट्रेड वाइज का, आर्टिलरी का अलग काम, asc का अलग काम, एओसी का अलग काम, ए, तो इसी प्रकार मैंने आपको बांट बता दी है कि आर्मी वालों का क्या काम होता है। अब बात कर लेते हैं इनके फैसिलिटीज़ की कि दोनों में फैसिलिटीज़ क्या क्या मिलती है या किस प्रकार अलग है।
अभी से पहले indian army का जो सोल्जर होता है उसकी एक परमानेंट सर्विस होती थी, जिसमें कि उसकी मिनिमम सर्विस जो होती थी, अगर सिपाही में वो जाता है तो सेवनटीन ईयर्स, अगर नायक में वो जाता है तो ट्वेंटी टू ईयर्स, अगर हवलदार में जाता है ट्वेंटी फोर, अगर नायब सूबेदार साहब में जाते हैं तो ट्वेंटी सिक्स, सूबेदार साहब में जाते हैं तो ट्वेंटी एट, बाकी सूबेदार मेजर बनते हैं तो थर्टी टू ईयर उनका सर्विस का क्राइटेरिया होता है। और जैसे जैसे प्रमोशन आगे बढ़ता जाता है उनकी सर्विस बढ़ती जाती है और हर मैच्योर्ड सर्विस में आपको दो दो साल का एक्सटेंशन का पीरियड मिलता है। यानी कि अगर आप सोल्जर में भी अगर दो साल बढ़ाना चाहते हो तो उन्नीस साल, नायक में भी दो साल बढ़ाना चाहते हो तो चौबीस साल, हवलदार में दो साल बढ़ाना चाहते हो तो छब्बीस साल, उसी प्रकार नायब सूबेदार में ट्वेंटी एट, सूबेदार साहब में थर्टी और सूबेदार मेजर में आपका थर्टी फोर ईयर्स तक आप सर्विस कर सकते हो। लेकिन बात करें डिफेंस सिविलियन की तो ये लोग पूरे साठ साल तक की इनकी सर्विस रहती है, साठ साल तक अपना काम कर सकते हैं टेंडर बेस वाले को छोड़ के। अब बात कर लेते हैं पेंशन की, लेकिन अभी पेंशन से पहले आप लोगों को थोड़ा ध्यान और बताना चाहूँगा। indian army में इस, इस दौरान जो है बदलाव के दौर से गुजर रही है, जहां indian army में अभी परमानेंट भर्ती को बहुत कम रख दिया है रेशियो, सिपाही फार्मा या नर्सिंग स्टैंड या हवलदार एसएससी, इनको छोड़ के बाकी जो है बाकी सारे ट्रेड पर भी भर्तियाँ केवल चार साल के लिए हो रही हैं अग्निपथ योजना के थ्रू, लेकिन उनको भी पच्चीस परसेंट परमानेंट किया जाएगा। बाकियों को स्टेट गवर्नमेंट की अलग अलग शाखाओं में दस परसेंट आरक्षण के साथ में दोबारा उनको मौका मिलेगा चार साल के बाद जब वो सेना से सेवानिवृत्त हो जाएंगे। तो वहीं अगर बात करें डिफेंस सिविलियन की तो ये साठ साल तक अपनी सेवाएं दे सकते हैं। इसका क्राइटेरिया मैंने आपको बता दिया है। और अब बात कर लेते हैं बाकी आपके मेडिकल और फैसिलिटीज़ की कि इन लोगों को क्या क्या मिलते हैं। जहां एक army soldier को उसको सेवा में रहते हुए मेडिकल हॉस्पिटल की फैसिलिटीज़ मिलती है और सेवा में रिटायरमेंट होने के बाद उनको ई सी एच एस की फैसिलिटी मिलती है, वहीं डिफेंस सिविलियन एम एस के लोगों को भी मेडिकल फैसिलिटीज़ मिलती है। लेकिन डिपेंड करता है कि आप कौन सी कैटेगरी में हो, उसी कैटेगरी में आफ्टर रिटायरमेंट आप लोगों को जैसे क्या होता है सोल्जर रिटायरमेंट आता है तो उसको ई सी एच एस के थ्रू जो रेफरल मिलता है उसको हॉस्पिटल में रहने का, वहाँ उसको इकोनॉमिक वार्ड मिलता है पी वी आर जो हवलदार रैंक से नीचे नीचे होते हैं, जैसे जी सी ओ साहब होते हैं तो उनको सेमी डिलेक्स और जो अधिकारी होते हैं उनको डिलेक्स की सुविधाएं मिलती है। इसको लेकर अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें कि आप लोगों को पूरे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे कि हाँ फैसिलिटीज़ मेडिकल की किस प्रकार मिलती है। तो उसी प्रकार कैंटीन की बात करें तो जैसे सेवारत में जो होता है ग्रोसरी का कोटा सबका एक जैसा ही होता है तकरीबन सोल्जर पी वी आर का। और अगर लिक्वर की बात करें तो जवान का पाँच बोतल पर मंथ होती है सेवा में, और सेवा में से रिटायरमेंट होने के बाद में जवान की चार हो जाती है और जिसु साहबान की छः होती हैं। फिर सूबेदार मेजर का और जो ऑनरी कैप्टन्स होते हैं इनका कोटा अलग बढ़ जाता है, उस पर बात नहीं करेंगे, उसकी ज़रूरत है भी नहीं, ठीक है। तो पेंशन मैंने आपको बताई दी है, फैसिलिटीज़ आपको मैंने बताई दी है कि मेडिकल की फैसिलिटी ये थी। और लेकिन हाँ डिफेंस सिविलियन में जैसे आपके mes के लोग होते हैं उनको लिक्वर कोटा नहीं मिलता है, उनको ग्रोसरी का मिलता है, लेकिन लिमिट उनकी सोल्जर लोगों से कम होती है, ग्रोसरी की जो उनकी लिमिट होती है। तो दोनों में डिफरेंस है। मैंने कोशिश की है आपको हर मुद्दे पे कवर करने की।
एजुकेशन क्राइटेरिया सबका अलग अलग होता है, जैसे जैसे आप ट्रेडिशनल इंजीनियर का अलग होता है, जैसे डिफेंस सिविलियंस की बात करूं उसी प्रकार सोल्जर जीडी का अलग होता है, टेक्निकल का अलग होता है, नर्सिंग असिस्टेंट का अलग होता है। उसके बारे में तो मैंने बहुत सारी वीडियो आपको बनाई दी है, बना के बताया भी है और आप लोगों का ढेर सारा प्यार भी मिला है। तो ये था एक army Soldier और एक आर्मी में काम करने वाले डिफेंस सिविलियंस का काम और उनके तौर तरीके, उनका हर चीज़ में अंतर। फिर भी वीडियो में कोई पॉइंट छूट गया हो तो आप मुझे कमेंट्स में लिख सकते हैं। आपके कमेंट्स में अगर मुझे लगेगा कि कोई खास पॉइंट है और दस कमेंट उससे ज़्यादा आए हैं तो उस पर वीडियो बनाऊंगा, अदरवाइज़ मैं उसको संडे क्यू एन ए में लेने की कोशिश करूंगा। तो पूरी जो ये वीडियो था उसका निचोड़ ये था कि सोल्जर का काम जहां देश की रक्षा करना होता है, वहीं डिफेंस सिविलियन का काम इन लोगों के प्रति काम करने का होता है, चाहे उनका मेंटेनेंस संबंधी काम हो, चाहे उनका डॉक्यूमेंट संबंधित काम हो, क्योंकि जैसे पीसीडी है ये भी सब डिफेंस सिविलियन में आते हैं। हमारी पीसीडी हो गई और हमारा सी डी होगी, इसमें काम करने वाले जो पीसीडी जिसका फुल फॉर्म होता है principal control of defence account, जहाँ से हमारे पेंशन वेंशन का लेखा जोखा होता है। इसी की एक साइट से स्पर्श, जिसका कि आप लोगों ने बहुत सारे वीडियो देखे होंगे। तो उनमें काम करने वाले कर्मचारी भी जो रक्षा मंत्रालय के कर्मचारी ही होते हैं, वो भी डिफेंस सिविलियन की कैटेगरी में आते हैं। तो वहीं सोल्जर का काम होता है देश के लिए रक्षा करना, देश के लिए अपने जो भी कर्तव्य होते हैं उनको पूर्ण करना, और डिफेंस सिविलियन का काम होता है सैनिकों के काम में आने वाले हर चीज़ों में उनका सहयोग करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, दीजिए भाई को इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।
दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए ex-armysoldier को डिफेंस की सबसे सटीक और सबसे आसान भाषा में जानकारी के लिए। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे जल्द मिले।